हेलो स्टूडेंट्स, आज के क्लास में हम लोग motion class 9 चैप्टर का NCERT क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन हम लोग आज चूज़ किए हैं और इस क्वेश्चन को हम लोग समझाएंगे और सॉल्व करेंगे अच्छी तरीके से। सो, यहाँ पे क्वेश्चन पे क्या बोला है कि an athlete completes one round of a circular track of diameter 200 metre. So diameter कितना है हम लोग लिख लेते हैं, it is 200 metre in 40 second. ये कवर करता है 40 सेकेंड में। ओके, तो हम लोग एक सर्कुलर ट्रैक बना लेते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल। तो ये है circular track of centre O और डायमीटर कितना है 200। सपोज ये है डायमीटर 200 मीटर का डायमीटर। ओके, सो एक राउंड, सपोज ये एक पॉइंट है ए, यहाँ से जाके इस तरीके से जाके यहाँ तक एक राउंड कंप्लीट करता है 40 सेकेंड में। तो what will be the distance covered and the displacement at the end of 2 minute 20 second, यानी कि 2 मिनट 20 सेकेंड के बाद कितना डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट होगा। सो 2 मिनट 20 सेकेंड को अगर हम लोग सेकेंड में कन्वर्ट करते हैं, 2 minute means 120 second plus 20 second, it will be 140 second. ये है टोटल टाइम के बाद। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग <clears throat> सरकमफरेंस निकालते हैं, यानी कि कितना डिस्टेंस ये ट्रेवल करता है यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर इतना तक, यानी कि सरकमफरेंस। सो सरकमफरेंस, सरकमफरेंस का फॉर्मूला क्या है, we know 2 pi R. Okay, so इसको हम लोग लिख सकते हैं पाई, सॉरी यहाँ पे 2 into twenty two by seven multiplied by radius. Radius कितना है, ये है डायमीटर, तो इसका हाफ हो जाएगा radius, it will be 100। Okay, so ये बन जाएगा हम लोग का सरकमफरेंस इतना मीटर। सो, अभी हम लोग निकालना होगा कि हम लोग को निकालना होगा कि इस टाइम में कितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है। ओके, 140 सेकेंड में, तो 40 सेकेंड में इतना डिस्टेंस ट्रेवल करता है। ओके, सो 140 सेकेंड में कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, क्लियर है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग देखते हैं कितना राउंड होते हैं। एक राउंड देने के लिए फॉर वन राउंड आप लोग देख सकते हैं, वन राउंड के लिए, कंप्लीट राउंड के लिए टाइम चाहिए 40 सेकेंड। ओके, तो 140 सेकेंड में कितना होगा, तो दो राउंड के लिए कितना होगा 80 सेकेंड, तीन राउंड के लिए कितना होगा, तीन राउंड के लिए होगा 120 सेकेंड, तो थ्री एंड हाफ यानी कि 3.5 राउंड के लिए हो जाएगा 140 सेकेंड, क्योंकि 40 सेकेंड का हाफ 20 सेकेंड होता है। यानी कि यहाँ पे जो है एक राउंड, दो राउंड, तीन राउंड देने के बाद फिर से इतना तक आएगा, यानी कि यहाँ पे ये जो पॉइंट है इस पॉइंट तक आएगा आफ्टर 3.5 राउंड, 3.5 राउंड के बाद, ठीक है, क्योंकि इस टाइम में 3.5 राउंड होता है, इस टाइम में 3.5 राउंड होता है। सो डिस्टेंस कितना ट्रेवल करेगा, so total distance, total distance, total distance हो जाएगा सरकमफरेंस जो है वो मल्टीप्लाइड बाय 3.5, 3.5 इंटू सरकमफरेंस हम लोग निकाल के रखें two into twenty two by seven into hundred, तो सेवन से इसको कैंसिल करने से ज़ीरो पॉइंट फाइव, सो यहाँ पे आ जाएगा कितना, it will be, uh, four four zero zero into zero point five आ जाएगा, it will be two two zero zero metre. तो ये डिस्टेंस कवर करेगा। अभी ए से लेकर आफ्टर 3.5 राउंड बी तक गया, तो डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, displacement means straight path between initial and final, यानी कि डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा diameter. So displacement, displacement equal to diameter, okay, so diameter means कितना, 200 मीटर, ये हो जाएगा आंसर। सो ये एक आंसर है और 2200 और एक आंसर है। सो आई होप ये numerical आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और फिर भी अगर कोई डाउट है यहाँ पे तो आप लोग कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं। Thank you very much.